हेलो व्यूअर्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं ओबेकस के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य है। आरबीआई ने ओबेकस लॉन्च किया है। ये ओबेकस क्या है, चलिए जानते हैं स्टूडेंट्स। इसकी पूरी डिटेल वन बाय वन हम बताएंगे। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि आपने वीडियो अंत तक देखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और फिगर्स इसके बारे में हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए जानते हैं क्या है ये ओबेकस। तो स्टूडेंट्स, आरबीआई ने अपना नवीनतम एक त्रैमासिक सर्वेक्षण, क्या है ये त्रैमासिक सर्वेक्षण ओबेकस शुरू किया है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि ओबेकस क्या है, एक क्वार्टरली सर्वे है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आरबीआई ने विनिर्माण क्षेत्र के ऑर्डर बुक, इन्वेंट्री और क्षमता उपयोग सर्वेक्षण यानी कि ओबेकस के फोर्टी नाइनवे उनचासवें दौर का शुभारंभ किया। और इसकी पूर्ण रूप क्या है, विनिर्माण क्षेत्र के ऑर्डर बुक, इन्वेंट्री और क्षमता उपयोग सर्वेक्षण। इंग्लिश में बोलेंगे इसको order book, inventory and capacity utilisation survey. Most important है आने वाले नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए। हो सकता है आपसे इसके बारे में फुल फॉर्म पूछ ले या ये किस प्रकार की रिपोर्ट है और किस संदर्भ में, किस सेक्टर से संबंधित है। तो स्टूडेंट्स, ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से संबंधित रिपोर्ट है। ये तथ्य आपके आरबीआई, बैंकिंग और कॉमर्स से संबंधित जितने भी एग्जामिनेशन हैं उनमें पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए और जानते हैं इसके बारे में। तो स्टूडेंट्स, आरबीआई ने 2008 के बाद से तिमाही आधार पर ओबेकस सर्वेक्षण कर रहा है। आरबीआई जो है 2008 के बाद से तिमाही आधार पर ओबेकस सर्वेक्षण कर रहा है और सर्वेक्षण मौद्रिक नीति के निर्माण के लिए आवश्यक बहुमूल्य जानकारी प्रदान करता है। चलिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जानते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने 16 अप्रैल 2020 को विनिर्माण क्षेत्र के उनचासवें दौर के ऑर्डर बुक, इन्वेंट्री और क्षमता उपयोग सर्वेक्षण यानी कि ओबेकस का शुभारंभ किया। सर्वेक्षण में जनवरी से मार्च 2020 के बीच संदर्भ अवधि शामिल है, यानी कि जनवरी और मार्च के बीच के डेटा इसके अंदर लिया जाएगा इस सर्वेक्षण के लिए। और सर्वेक्षण के दौरान एकत्र किए गए कंपनी स्तर के डेटा को गोपनीय माना जाएगा। क्या है, गोपनीय माना जाएगा और इसका कभी खुलासा नहीं किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी है स्टूडेंट्स।
चलिए अब इसके संदर्भ में की हाईलाइट जानते हैं क्या क्या मेन है कि 49वें ओबेकस सर्वेक्षण के दौरान एकत्र की गई जानकारी में संदर्भ तिमाही के दौरान प्राप्त नए आदेशों पर मात्रात्मक डेटा, तिमाही की शुरुआत में आदेशों का बैकलॉग और अंत की ओर लंबित आदेश शामिल हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट सर्वेक्षण में तिमाही के अंत में छोड़ी गई कुल सूची जैसे कार्य प्रगति पर और तैयार माल की सूची और वस्तुवार उत्पादन के लिए लक्षित समूह से स्थापित क्षमता के संदर्भ में तिमाही के दौरान मात्रा और मूल्य के संदर्भ में जानकारी भी एकत्र की गई है। सर्वेक्षण इन प्रतिक्रियाओं से क्षमता उपयोग के स्तर का अनुमान लगाता है। क्षमता उपयोग का मतलब है कैपेसिटी यूटिलाइजेशन। और बैंक इस तिमाही के दौरान चयनित विनिर्माण कंपनियों के से संपर्क करेगा। RBI ने संदर्भ तिमाही यानी कि जो 2020 में डेटा लॉन्च किया उसके लिए अभी जो 49वीं रिपोर्ट जारी करी है उसकी है जनवरी से मार्च 2020 और इससे पहला था अक्टूबर से दिसंबर 2019 की तिमाही के लिए। ओबेकस सर्वेक्षण के 48वें दौर के में लगभग 704 विनिर्माण कंपनियों को कवर किया था। सर्वेक्षण के अनुसार क्षमता उपयोग कैपेसिटी यूटिलाइजेशन 69.6% से घटकर 68.6% रह गया, जो पिछली तिमाही में 1% था। इस अवधि के दौरान प्राप्त आदेश पिछली तिमाही की तुलना में कम थे। तो स्टूडेंट्स, ये था ओबेकस से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य है। यदि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी प्रकार के रेगुलर अपडेट्स आपको प्राप्त होते रहें। Thank you for watching. Please like, comment and subscribe our channel. और अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो best of luck your for examination, और एंटरप्रेन्योर हैं तो ये आपके संदर्भ में एक महत्वपूर्ण तथ्य था। बैंकर थे तो बैंकर के संदर्भ में भी, और आपको एग्जामिनेशन जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन से संबंधित तथ्य, फैक्ट और फिगर रेगुलेटरी द्वारा घोषित किए जाते हैं, अनाउंसमेंट किया जाता है, सर्कुलर निकाले जाते हैं, उन सब की जानकारी के लिए चैनल से जुड़े ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। Again thank you for watching. Please like.